आइए अब करते हैं In Depth Analysis इन दोनों फिल्मों का, जिससे आपको पता चल जाएगा कि Teri Meri Kahaani और Gangs Of Wasseypur ने जिस तरह का परफॉर्मेंस बॉक्स ऑफिस पर दिया है, क्यों दिया है। तो शुरू करते हैं with the in depth analysis of Teri Meri Kahaani. Her film की तरह इस फिल्म में भी कुछ प्लस पॉइंट्स है, कुछ माइनस पॉइंट्स है। Obviously minus points plus points पर हावी पड़ते हैं। फर्स्ट प्लस पॉइंट इस फिल्म का म्यूजिक। साजिद वाजिद ने जो म्यूजिकल स्कोर दिया है बहुत ही अच्छा है और हर गाना जब फिल्म में आता है it comes as a relief. Second plus point the performances. Of course film में टू मेन प्लेयर्स हैं, shahid kapoor और priyanka chopra, और दोनों के performances they do fullest justice to it. इसलिए परफॉर्मेंसेस इन दो एक्टर्स के बहुत ही बढ़िया है एंड जो स्क्रीन प्ले की खामियां हैं कुछ हद तक इनके परफॉर्मेंसेस की वजह से ढक जाती है। तीसरा plus point the atmosphere. The atmosphere that has been created, क्योंकि 1910 में एक अलग किस्म का एटमॉस्फेयर है, सिमिलरली फॉर 1960 एंड 2012। एंड कहना पड़ेगा कि आर्ट डायरेक्टर, राइटर, डायरेक्टर सभी ने बहुत मेहनत की है और जिस एरा की, जिस टाइम पीरियड की कहानी है, आपको ऐसा लगता है कि आप उसी टाइम पीरियड में ट्रांसपोर्ट हो चुके हैं। So that credit definitely deserves to be given to the film. और चौथा प्लस पॉइंट, कुछ ह्यूमर। कुछ ह्यूमर सीन्स मजेदार हैं, चाहे वो 1910 में हो या 1960 या 2012 में हो। अब एक नजर डालेंगे इस फिल्म के माइनस पॉइंट्स पर। तो सबसे पहला माइनस पॉइंट, ये तीन टाइम पीरियड्स की लव स्टोरी है एंड एक्टर्स तीनों लव स्टोरीज में वही है, shahid kapoor और priyanka chopra. तो सबसे पहली बात तो ये क्वेश्चन आपको बार-बार सताता है। After the first love story is over, जो सेकंड लव स्टोरी शुरू होती है and it continues to the third love story also, ये क्वेश्चन आपके दिमाग में बार-बार आता है कि आखिर इन दोनों की लव स्टोरीज तीन डिफरेंट टाइम पीरियड्स में क्यों दिखा रहे हैं। जो क्लाइमैक्स है हर लव स्टोरी का वो यही कहता है कि तीनों लव स्टोरीज में अल्टीमेटली shahid kapoor और priyanka chopra मिलते हैं। तो फिर तीन लव स्टोरीज बताने का मतलब क्या था? अगर 1910 एंड 1960 वाली लव स्टोरी में ये दो लवर्स shahid kapoor और priyanka chopra नहीं मिलते तो, तो फिर भी समझ में आता कि 2012 वाली लव स्टोरी में the love has reached its logical conclusion, unification हो गया है लवर्स का। लेकिन अगर तीनों लव स्टोरीज में ये दो लवर्स मिले हैं तो फिर तीन लव स्टोरीज बताने का मतलब क्या है? Secondly, Kunal Kohli has not even been able to justify कि उन्होंने थ्री डिफरेंट एराज की लव स्टोरी क्यों दिखाई है आखिर। कुछ तो तुक होना चाहिए, वो तुक अगर उनके दिमाग में है या उनके राइटर्स के दिमाग में है, well it doesn't come across in the film and audience को तो बिल्कुल समझ में नहीं आता है। ये बात बिल्कुल बिल्कुल नहीं समझी जाती है और इसलिए भी ये ड्रामा बोर करता है। Thirdly, the film moves at an excruciatingly slow pace. बहुत ही लंबे लंबे सीन्स हैं जिसकी वजह से ऑडियंस को बहुत ही बोरियत महसूस होती है। और जहां हमने बोरियत की बात की, आपको बता दें कि पहली लव स्टोरी जो अनफोल्ड होती है बड़े पर्दे पर, that is Of 1960, और 1960 की लव स्टोरी का प्रेजेंटेशन का जो तरीका है that's really irritating.
एक और बात, the emotional undercurrent of this film falls flat. और वो लव स्टोरी ही क्या जिसमें जब लवर्स सेपरेट होते हैं, एक दूसरे से जुदा होते हैं, तब अगर ऑडियंस को रोना नहीं आए या दिल नहीं भराए, और इस फिल्म में भी ऐसा ही होता है। There is enough scope for emotions. ऐसा नहीं है कि कहानी में इमोशंस का स्कोप ही नहीं है, ऑफ कोर्स है, लेकिन वो इमोशंस दिल को बिल्कुल नहीं छूते हैं, and that is one more minus point of the drama. और अब आते हैं Gangs Of Wasseypur की तरफ। Gangs Of Wasseypur में भी Teri Meri Kahaani या कोई भी और फिल्म की तरह प्लस पॉइंट्स और माइनस पॉइंट्स हैं। अगर प्लस पॉइंट्स गिनते हैं तो दो प्लस पॉइंट्स बहुत उभर कर आते हैं, exactly like in the case of Teri Meri Kahaani. इस फिल्म में भी एक्टर्स के परफॉर्मेंसेस और इस फिल्म का संगीत दोनों बहुत ही बढ़िया है। जब हम परफॉर्मेंसेस की बात करते हैं, कहना पड़ेगा कि हर एक्टर ने अपने रोल में इतनी अच्छी, इतनी बढ़िया एक्टिंग की है कि आपको लगता है the casting is perfect. Her role के लिए, और बहुत सारे रोल हैं, बहुत सारे किरदार हैं, तो हर रोल के लिए जो एक्टर चुना गया है उस एक्टर की एक्टिंग इतनी बढ़िया है कि आपको लगता है ये परफेक्ट चॉइस है। वैसे ही फिल्म का म्यूजिक बहुत ही अलग साउंड है। थर्डली, जो एटमॉस्फेयर क्रिएट किया गया है, अगेन प्री इंडिपेंडेंस इंडिया से शुरू होती है, बिहार की कहानी है, धनबाद, Wasseypur जैसी जगहों की कहानी है, और it stretches right up to time beyond the independence of India. तो ये जो चेंज हुआ, उस जगह की बातें जो चेंज हुई, प्लस किरदारों का जो बिहेवियर है, everything goes so well that the atmosphere that is created is absolutely fantastic. और बहुत ही रियलिस्टिक ड्रामा है। अनुराग कश्यप ने जो ड्रामा रिक्रिएट किया है, ऐसे लगता है कि आप वहीं धनबाद या Wasseypur में हैं और आप रियल लाइफ ड्रामा देख रहे हैं। ये बात अलग है that this drama has sectional appeal, लेकिन उसकी बात हम करेंगे जब हम इस फिल्म के माइनस पॉइंट्स की तरफ आते हैं। एक और बड़ा प्लस पॉइंट इस फिल्म का यह है कि जो डायलॉग्स लिखे हैं बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही एथनिक डायलॉग्स हैं, and they go well with the period during which this film is set and also the place and the people about which this film is. उसके साथ डायलॉग्स बहुत ही बढ़िया है। इस फिल्म के माइनस पॉइंट्स भी है एंड इनहेरेंट माइनस पॉइंट्स। सबसे बड़ा minus point, the film is too long, बहुत लंबी फिल्म है एंड बीच-बीच में ऑब्वियसली क्योंकि इतनी लंबी है बीच-बीच में बोर भी करती है। सेकेंडली, गाली गलौज इस फिल्म में बहुत है। One section of the ladies audience, women audience, of course उन्हें यह फिल्म पसंद आती है, लेकिन by and large family audiences और लेडीज को इतनी गालियां जिस फिल्म में होती है वो डाइजेस्ट नहीं होती, और इस फिल्म के साथ भी ऐसा ही कुछ है। It is also too gory, too violent. इतना ब्लड शेड, इतना वायलेंस दिखाया गया है एंड बहुत ही क्रूड किस्म का, जिस तरह की क्रूड गालियां हैं वैसे ही क्रूड वायलेंस और एक्शन भी है, which is again a put off for one big section of the audience. Include ladies and family audiences in this. और तो और इस फिल्म में स्टार वैल्यू या फेस वैल्यू जिसे हम कहते हैं वो तो है ही नहीं। Manoj Bajpayee of course is a fantastic actor, लेकिन स्टार वैल्यू उनकी इतनी भी नहीं है जिसकी वजह से उन्हें या उनकी फिल्म लोग देखने आ जाए, और शायद इसी वजह से Gangs Of Wasseypur को शुरुआत बहुत ही कमजोर मिली। Of कोर्स बाद में कलेक्शंस पिकअप हुए, बट ओनली मार्जिनली। कहने का मतलब है कि अगर स्टार वैल्यू होती तो फिर ओपनिंग ही अच्छी होती और उसके बाद अच्छी ओपनिंग के बाद अगर 10-15% पिकअप भी हो तो definitely it's a plus point. लेकिन ओपनिंग ही कमजोर हो और उसके बाद 15-20% पिकअप हो तो पिकअप हो हो के भी क्या होता है। एक और माइनस पॉइंट इस फिल्म की डॉक्यूमेंट्री स्टाइल फील। बहुत जगहों पर आपको ऐसे लगता है कि आप कोल माफिया या धनबाद के ऊपर एक डॉक्यूमेंट्री देख रहे हैं, and that's not a very nice feeling. And the last and big minus point जो हमने प्लस पॉइंट डिस्कस करते वक्त भी आपको बताया था, and that is the sectional appeal of the film. एक सेक्शन Of द ऑडियंस को डेफिनेटली फिल्म बहुत अच्छी लगती है, लेकिन there is a large chunk of the audience जिन्हें इस किस्म की film with so much of violence, so much use of swear words, documentary effect, बहुत ज्यादा realistic, lack of face value, ये सब पसंद नहीं आता है। एंड जो सेक्शनल अपील है फिल्म की, that leaves out one large chunk of the audience, जिसकी वजह से ये फिल्म चल रही है लेकिन सारे जगहों पर नहीं। और तो और आप सरप्राइज होंगे कि इतनी ज्यादा एक्शन वाली फिल्म मल्टीप्लेक्सेस में ज्यादा चल रही है, सिंगल स्क्रीन्स में इतनी ज्यादा नहीं चल रही है। और तो और ये बिहार की कहानी है, बट बिहार और यूपी को which are of a similar audience structure, audience profile, इन दोनों सर्किट्स में बहुत ही सिमिलर है, बट यूपी में इस फिल्म के कलेक्शंस ज्यादा अच्छे हैं बजाय के बिहार में, जहां की यह कहानी है। बिहार में तो इस फिल्म को ओपनिंग भी नहीं मिली, Of कोर्स बाद में जाके कलेक्शंस पिकअप हुए, पर जैसा हमने पहले भी बताया ओपनिंग ही बहुत कमजोर हो तो पिकअप हो हो के भी कितनी पिकअप होगी। Then the pickup has to be to the tune of 80 and 90%, जो कि इस फिल्म के साथ नहीं हुआ। सो ओवरऑल दोनों फिल्मों में minus points far exceed the plus points, जिस वजह से दोनों फिल्मों का जो Weekend Business है it's not up to the mark. बस ये कहना पड़ेगा कि Gangs Of Wasseypur का जो इन्वेस्टमेंट है that's on the lower side. Teri Meri Kahaani का इन्वेस्टमेंट इज रियली ह्यूज, और इसलिए Teri Meri Kahaani में जो वर्ल्ड वाइड डिस्ट्रीब्यूटर्स है पॉन्टी चड्ढा, उन्हें डेफिनेटली नुकसान होगा और तगड़ा नुकसान होगा, बिकॉज आज Teri Meri Kahaani के कलेक्शंस बहुत ही गिर गए हैं। Gangs Of Wasseypur का जहां इन्वेस्टमेंट का सवाल है दैट्स लिमिटेड, जस्ट अबाउट 14 और 15 करोड़, प्रॉबेबली 16 करोड़, और इसलिए नुकसान अगर होगा तो कम होगा। Probably they might just scrape through and reach the average mark.